मैं हूँ डॉक्टर परंधीत और आप देख रहे हैं डॉक्टर एडूकेशन हम बात कर रहे हैं खाने पीने या डायट या वेट लॉस के बारे में जो गलत धारनाय मिट्स मिसंडरस्टेंडिंग्स है लोगों को दुनिया में या इंटरनेट पर पढ़ सकते हैं उन्हें किस सब्सक्राइब करें और किसुब में खर्कते है कि था कुरो सबस्क्राइब कर जाते हैं तो सब्सक्राइब करिए मेरा यह चैनल डॉक्टर एजूकेशन हाлем begins ता कि आप आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले पाएं दूद एक बहुत आवशक्त चीज है जो आज के दौर पे हर इंसान को लेना चाहिए दूद में वो हर एक प्रोटीन, हर एक मिनरल, हर एक विटामिन, हर एक एलिमेंट है जो एक कम्प्लीट डायेट को जाहिए होता है लेकिन जो फुल क्रीम मिल्क होता है उसमें पैट के अमाउंट थोड़ी जादा होती है जी आप एक करीम निकाल के या क्रूमित अमांट इसके हैं बाकी का जो मिल्थ है ओसमली मुटिशिस है वो आपके लिए वेस्ट होता है उसमें धरपोर अमांट अफ कैल्शियम, मिनरल्स, नूट्रिस, प्रोटीन, सब कुछ है तो दोस्तो एक adult को दिल में तीन सर्विंग दूर के लेनी चाहिए तीन सरविंग का मतलग होता है कि दूख दही पनीड कोई भी चीज दिल में तीन बार यह यह तो दूछ आ रख़ांगि ऐसा आप कर सकते हैं लेकिन तीन सर्विंग आपको दूर के लेनी का रहिगे ऐसा कहा गया है, healthy रहने के लिए, और जैसे जैसे आप की उमर भढ़ती रहती है, आपकी केल्शन की रिक्वार्मेंट बढ़ती है, आपकी प्रोटीन्स की रिक्वार्मेंट बढ़ती है, तो milk is very good for your health, milk दूद पीते रहिए, मगर मलाई निकालके, या तोन्ड मिल्क वो आपको healthy होएगे, ऐसे ही हम और भी गलत घरनाय दूर करेंगे, और आपको fact वाली स्टिक बाते बताएंगे, देखते रहे हैं हमारा चैनल और सब्सक्राइब करें बगार मत जाईएगा, जितना हो सके इस वीडियो को शेर ज़रूर करें, thank you so much for watching, मैं हूँ दॉक्टर परमजीत और आप देख रहे हैं Dr.Education